JAS DESIGNS में आपका बहुत बहुत स्वागत करते हैं और आज की वीडियो में हम आपको 6 से 7 साल के बच्चे के कुर्ते की cutting और stitching स्टेप बाय स्टेप batayenge।
तो यहाँ पर हमने कुर्ता नापी का पहले से ले लिया है। सबसे पहले हमने लंबाई को नापना है। तो लंबाई हमारी आ रही है तेईस इंची। अब हम इसके घेरे को नापेंगे। तो घेरा हमारा है चौदह इंची और इसमें हमने डेढ़ इंची प्लस करना है, यानी कि ये हो जाएगा हमारा साढ़े पंद्रह इंची। तो साढ़े पंद्रह इंची हम cutting करने समय कपड़े को फोल्ड करेंगे। तो यहाँ पर पहले देख ले दोस्तों कि कपड़े को हमने डबल लेयर में पहले से बिछा कर रखा हुआ है। अब हम यहाँ पर साढ़े पंद्रह इंची मार्क लगाएंगे और कपड़े को फोल्ड करेंगे। हमारी लंबाई है तेईस इंची और प्लस हमने यहाँ पर डेढ़ इंची एक्स्ट्रा और cutting करनी है ऊपर नीचे की मार्जिन लेकर,
यानी कि यहाँ पर हमने साढ़े चौबीस इंची मार्क लगाना है
और इस भाग को cutting कर कर निकाल देंगे। इससे क्या होगा कि हमें कुर्ते cutting करने में काफ़ी आसानी मिलेगी। तो दोस्तों यहाँ पर हमारे दो भाग हो जाते हैं, एक सामने का पल्ला और एक पीछे का पल्ला।
तो ऊपर वाला जो हम पल्ला रखेंगे वो हम सामने का पल्ला रखेंगे और नीचे वाला जो हमारा पल्ला रहेगा वो हमारा पीछे का पल्ला रहेगा, जो कि हमने पौन इंची लंबाई में बड़ा रखना है। अब हम सामने पल्ले को नीचे से पौन इंची लंबाई में cutting कर देंगे और दोनों पल्लों को नीचे से बराबर रखेंगे।
अब हमने सामने पल्ले से एक इंची नीचे की तरफ मार्क लगाना है। टोटल मार्क हम इसी पल्ले के हिसाब से ही लगाएंगे। अब हम आर्म होल का मार्क लगाएंगे। तो आर्म होल के लिए हमने यहाँ पर कुर्ते की आर्म होल का नाप लेना है। तो इस तरीके से आप गोलाई में नाप ले लें। तो ये हमारा आ रहा है सात इंची। तो सात इंची में अब हम मार्क लगाएंगे। सात इंची मार्क लगाने के बाद अब हम मार्क लगाएंगे चाक का। तो चाक हम यहाँ पर देंगे पंद्रह इंची में। तो पंद्रह इंची मार्क लगाएंगे। अब ये आर्म होल के मार्क और चाक के मार्क के मिडिल में एक मार्क और लगाएंगे, जो कि हमारा कमर का मार्क होगा। अब सभी मार्क को हम सीधा करेंगे। ऊपर में हमने कॉलर के लिए यहाँ पर सवा दो इंची में मार्क लगाना है। अब हम तीरे का मार्क लगाएंगे। तो तीरे को हमने जोड़ से जोड़ तक का नापना है। तो ये हमारा आ रहा है बारह इंची। तो यहाँ पर इसका हम आधा लेंगे, जो कि हमारा होगा छः इंची। छः इंची में मार्क लगाएंगे और हाफ इंची हम मार्जिन रखेंगे। अब हमने स्केल से इसे इस तरीके से मिलाना है क्रॉस।
अब यहाँ पर हम चेस्ट का मार्क लगाएंगे, यानी कि छाती का। तो कुर्ते को मेजर करेंगे तो ये हमारा आ रहा है चौदह इंची। तो चौदह इंची का हम यहाँ पर आधा लेंगे, जो कि हमारा आएगा सात इंची। सात इंची मार्क लगाना है ना। तो ये हमारा छाती का मार्क लग गया है। अब हम कमर यहाँ से हाफ इंची कम रखेंगे, यानी कि साढ़े छः इंची में यहाँ पर मार्क लगाएंगे। अब ऊपर में हमने सात इंची मार्क लगाया है, तो हिप में भी हम सात इंच में यहाँ पर मार्क लगा देंगे। अब इस शेप को हमने इस तरीके से मिला देना है। तो दोस्तों इस तरीके से कमर का शेप देने से आपकी शेप काफ़ी अच्छी आती है। अब नीचे के घेर को हमने इस तरीके से सीधा दे देना है। अब शोल्डर के मार्क को हमने इस तरीके से हल्का सा स्केल को अंदर की तरफ क्रॉस करके मार्क लगाना है और यहाँ पर गोलाई दे देनी है। तो ये हमारे सामने पल्ले के मार्क लग गए हैं। अब यहाँ पर हमने गले का मार्क लगाना है। यहाँ से हम ढाई इंची मार्क लगाएंगे, इसे भी सीधा करेंगे और यहाँ पर हम इसकी गोलाई देंगे। तो दोस्तों ये हमारे सामने पल्ले का मार्क लग गया है। अब हम इसकी कटिंग करेंगे। साइड में हमने यहाँ पर हाफ इंची से पौन इंची की मार्जिन रखकर कटिंग करनी है। अब हम कटिंग करेंगे पीछे पल्ले की। तो दोस्तों यहाँ पर हमने जो गले की कटिंग की है इसी के सेंटर में हम एक मार्क लगाएंगे और हाफ इंची हम गले को डीप देंगे और यहाँ पर हम इसे सीधा करेंगे और यहाँ पर हम इसकी गोलाई देंगे। तो ये हमारे गले का मार्क लग गया है।
अब यहाँ से हमने सामने पल्ले से पौन इंची ऊपर की तरफ मार्क लगाना है।
और इसके से इसे सीधा करेंगे। तो ये हम पीछे पल्ले का मार्क लगा रहे हैं। तो यहाँ पर हमने हल्का से इसे क्रॉस करना है और पीछे के पल्ले की यहाँ पर हम गोलाई बनाएंगे। तो पौन इंची आप एक्स्ट्रा मार्जिन देकर गोलाई यहाँ पर बना लें। अब हमने यहाँ पर गले की कटिंग करनी है पीछे पल्ले की, तीरे की कटिंग करेंगे। अब हम यहाँ पर हम आर्म होल की कटिंग करेंगे और साइड की कटिंग कर कर ये हमारे कुर्ते की कटिंग हो गई है। अब यहाँ पर हमने प्लेकेट पट्टी की कटिंग करनी है। तो ये हम यहाँ पर मार्क लगाएंगे साढ़े आठ इंची में, इस तरीके से मार्क लगाना है और इसे बीच से कट कर देना है। तो ये हमारे प्लेकेट पट्टी कटिंग भी हो गई है। अब यहाँ पर हमने दामन को हाफ इंची साइड से गोलाई में कटिंग करनी है ताकि ये हमारा यहाँ पर कोना न निकले।
तो ये हमारे कुर्ते की कटिंग हो गई है। अब हम हाथ की कटिंग करेंगे। तो ये हमने डबल लेयर में हाथ का कपड़ा ले लिया और इसे हमने इस तरीके से फोल्ड कर लेना है। अब हमने कुर्ते को लेना है और उसके हाथ को इस तरीके से बैठाना है। देखिए दोस्तों, यहाँ पर हमारा जोड़ है तो जोड़ से हाफ इंच ऊपर की तरफ मार्क लगाएंगे। अब हाथ को हमने अच्छे तरीके से यहाँ पर बैठाना है और यहाँ पर भी हमारा जोड़ है तो जोड़ के हिसाब से सीधा एक मार्क लगाएंगे और इस तरह भी हम मार्क लगाएंगे और जिस तरीके से हमारे हाथ की शेप है उस हिसाब से हम मार्क लगाएंगे। तो नीचे की तरफ मोहरी की तरफ भी मार्क लगा देते हैं और पौन इंची का हम एक मार्क और लगाएंगे। तो दोस्तों इस तरीके से हमारा हाथ का मार्क कंप्लीट होता है। अब यहाँ पर हम हाथ की गोलाई दे देंगे और इसकी कटिंग कर देंगे। साइड में हमने यहाँ पर हाफ इंच की मार्जिन रख कर कटिंग कर देनी है। अब हमने हाथ को इस तरीके से खोल लेना है और सामने पल्ले में हमने यहाँ पर पौन इंच की कटिंग कर देनी है। तो दोस्तों ये हमारे हाथ की कटिंग हो गई है। अब हम इसकी सिलाई करके आपको बताते हैं कि इसकी सिलाई हमें किस तरीके से करनी है।
दोस्तों सबसे पहले हम प्लेकट पट्टी को बनाएंगे। तो इसके लिए हमने दो पट्टी की ज़रूरत पड़ेगी। एक पट्टी की चौड़ाई हमने ली है ढाई इंची चौड़ी और इसकी लंबाई हमने प्लेकट के कट के हिसाब से रखी है। और दूसरी पट्टी हमने ली है तीन इंची चौड़ाई में और इसकी लंबाई हमने इस कट से दो इंची ज़्यादा रखनी है। पहले हम इस प्लेकट पट्टी को बनाएंगे। तो इसे हमने नीचे की तरफ पहले बैठाना है, तो ऊपर वाला भाग हमारा सीधा है। तो यहाँ पर हमने तीन पॉइंट की सिलाई देनी है। अब हम इसे इस तरीके से पलटेंगे और नाखून से यहाँ पर बैठा दे दोस्तों। तो इस तरीके से हमने यहाँ पर बैठाना है। अब हम इसे सीधे की तरफ करेंगे। अब यहाँ पर हमने इसे तीन पॉइंट का फोल्ड करना है और इस फोल्ड को हम यहाँ पर लाकर मिलाएंगे जहाँ पर हमारी प्लेकेट की सिलाई है और इसमें सिलाई देंगे। अब हम दूसरी प्लेकेट को बनाएंगे। तो इसे हमने उल्टे की तरफ पहले रखना है पल्ले को और इसमें सिलाई देनी है। तो यहाँ पर भी हम तीन पॉइंट की सिलाई देंगे। तो ये सिलाई हम एकदम प्लेकेट जहाँ पर हमने कट दिया है वहाँ तक की हम देंगे। तो ये सिलाई हमारी हो गई है। अब यहाँ पर हमने प्लेकेट को कट करना है। तो जहाँ पर हमने सिलाई जहाँ तक की दी है वहाँ से हमने पौन इंची का मार्क लगाना है। इस तरीके से हल्का से स्क्वायर कर लेना है, इस तरीके से स्क्वायर कर लेना है और यहाँ से अंदर से कपड़ा कट कर निकाल देना है। अब हम इसे सीधे की तरफ करेंगे और यहाँ पर भी हमने तीन पॉइंट का इसे फोल्ड करना है और इस सिलाई के पास में इसे मिलाना है।
तो इस तरीके से हम इसे मिलाएंगे और यहाँ पर अच्छी तरीके से बैठाकर सिलाई देंगे। तो ऊपर की प्लेकेट पट्टी की चौड़ाई हमारी एक इंची की रहेगी। तो ये सिलाई हमने एकदम नीचे वाला जो प्लेकेट हमारा है उससे हाफ इंची ऊपर की तरफ रखेंगे, ताकि हाफ इंची की हमारी नीचे की मार्जिन प्लेकेट की दबे। और यहाँ पर हम सीधी सिलाई देंगे। अब प्लेकेट आपको भी बनाना है या स्क्वायर बनाना है, उस हिसाब से आप इसे फोल्ड कर दें और इसमें सिलाई दे दें। तो इस तरीके से हमने इसमें सिलाई दे देनी है और यहाँ पर सिलाई को हम बांध देंगे। तो दोस्तों ये हमारी प्लेकेट पट्टी बनकर तैयार हो गई है, आप देख सकते हैं अच्छे तरीके से। अब हम पीछे का पल्ला लेंगे और यहाँ पर बैठाएंगे। तो दोनों तीरों को हमने अच्छी तरीके से मिला लेना है और इसमें सिलाई देनी है। अब हमने साइड की सिलाई करनी है। तो दोस्तों यहाँ पर हमने मार्क लगाया था हिप का, तो यहाँ पर हम कट देंगे। अब चारों पल्लों में हमने इसी के हिसाब से कट दे देना है। तो यहाँ पर हमारा कट है और इधर हमने पौन इंची की मार्जिन दी थी दबने के लिए, तो पौन इंची हम मार्जिन दबाव के लिए लेंगे और इस कट तक का लेकर आएंगे। अब हम इसमें डबल सिलाई भी दे देंगे ताकि यहाँ पर हमारी मजबूती रहे। तो दूसरी तरफ भी हमने इसी तरीके से कट के हिसाब से सिलाई दे देनी है। तो दोनों तरफ हमने सिलाई दे दी है। अब हम यहाँ पर सिलाई करेंगे चाक। तो चाक को आपको इस तरीके से फोल्ड करना है। एक पॉइंट का पहले फोल्ड करेंगे, फिर हम एक पॉइंट और इसे फोल्ड करके जितना हो सके दोस्तों पतला फोल्ड करें ताकि कुर्ता का जो दामन है वो देखने में अच्छा लगे। तो इस तरीके से हमने इसमें सिलाई देनी है। तो दूसरी तरफ भी आप चाक में इसी तरीके से फोल्ड करके सिलाई दे दें।
अब हमने नीचे के दामन को भी फोल्ड करना है। आप दामन को भी पतला ही फोल्ड करें। तो यहाँ पर हमने दामन की भी सिलाई दे दी है। तो अब हमने कुर्ते को सीधे की तरफ करना है। अब हम लेंगे स्लीव। तो स्लीव का पहले उल्टे सीधे का मार्क देंगे। तो जिस हिसाब से हमने दामन को फोल्ड किया है उसी हिसाब से हम यहाँ पर स्लीव की मोहरी को भी फोल्ड करेंगे। इसे भी आपको पतला ही फोल्ड करना है। अब हमने स्लीव को इस तरीके से फोल्ड करके मार्क के हिसाब से सिलाई दे देनी है। इसी तरीके से हमने दूसरी तरफ भी स्लीव को फोल्ड करके सिलाई दे देनी है। अब हमने स्लीव को सीधा कर लेना है। अब यहाँ पर देखें दोस्तों, हम स्लीव को किस तरीके से लगाएंगे इसे भी आप समझ लें। तो सामने की तरफ हमारा यहाँ पर कटिंग है, तो कुर्ते के तरफ भी हमारे सामने की तरफ कटिंग है। तो इसे हमने इस तरीके से मिलाना है और स्लीव को इस तरीके से बैठा देंगे और यहाँ पर गोलाई में सिलाई देंगे। तो यहाँ पर हमारा जो मार्जिन आप इस तरीके से फोल्ड कर दें और सिलाई दे दें। तो ये हाफ इंच के हम यहाँ पर सिलाई देंगे। दोस्तों नीचे की मार्जिन को आप अच्छे तरीके से यहाँ पर भीग कर कर फोल्ड कर दें। तो यहाँ पर हमने स्लीव को लगा लिया है। दूसरी तरफ इसी तरीके से हम स्लीव को लगाएंगे। अब यहाँ पर हम लगाने वाले हैं कॉलर। तो कॉलर को इस तरीके से आप पहले फोल्ड कर कर बीच कर लें और उसके बाद में इंची टेप से इसे नाप लें। तो इसे गोलाई में ही नापें। तो ये हमारा आ रहा है साढ़े पंद्रह इंची। तो साढ़े पंद्रह इंची हमने पेस्टिंग को लेना है लंबाई में और इसकी चौड़ाई हमने लेनी है एक इंची। इसे हमने इस तरीके से फोल्ड करना है और यहाँ पर हल्की सी यहाँ पर गुलाई दे देंगे और इसे कट कर लेंगे। अब हम इसे कपड़े में चिपका लेंगे आयरन से। कॉलर के नीचे हमने जो हाफ इंच की मार्जिन रखी है उसे हम फोल्ड कर देंगे।
अब इसी के बराबर में हमने एक पीस और लिया है जिसे हमने यहाँ पर बैठाना है। अब बकरम के किनारे हम सिलाई देंगे। तो गोलाई में हमने सिलाई अच्छे तरीके से देनी है। तो यहाँ पर देखें दोस्तों, हल्का सा आपको बकरम के किनारे छोड़ कर सिलाई देनी है, जिससे जब हम कॉलर लगाएंगे तो हमें लगाने में आसानी रहेगी। अब हम इसे पलट लेंगे। तो नीचे में हमने तीन पॉइंट की मार्जिन रखकर इसकी कटिंग कर लेनी है। अब कॉलर को हमने इस तरीके से फोल्ड करना है और बीच का कट दे देना है। अब हमने क्या करना है कि कुर्ते का जो हमने यहाँ पर कट दिया है, अब दोनों कट को हमने इस तरीके से मिलाना है। तो यहाँ पर आप देख रहे होंगे दोस्तों कि उल्टे की तरफ हमने कॉलर को रख कर लगाना है। ये उल्टे की तरफ हम रख कर लगाएंगे, ये सीधे की तरफ हमारा हो जाएगा। अब दोनों कट को मिलाकर हम यहाँ पर सिलाई देंगे। तो दोस्तों ये ध्यान रखना है कि कॉलर को एकदम सही तरीके से यहाँ पर सिलाई देनी है। और यहाँ पर हमने एक पॉइंट का छोड़ा था तो यहाँ पर हमने सिलाई देने में सुविधा होती है। तो दूसरी तरफ अब हम कॉलर को जोड़ेंगे। इधर भी हमने तीन पॉइंट की सिलाई देनी है। तो हाफ हाफ करके ही कॉलर को लगाएं दोस्तों, तो जिससे क्या होता है कॉलर लगाने में आसानी रहती है। अब हमने इसे इस तरीके से पलट लेना है। अब हम इसके ऊपर सिलाई देंगे। तो जहाँ पर हमारा शोल्डर का जोड़ है वहाँ से सिलाई स्टार्ट करेंगे। और देखिए दोस्तों, यहाँ पर अगर आपका कोई कपड़ा निकल रहा हो तो आप कैंची की मदद से उसे अंदर कर दें। और यहाँ पर गोलाई में आपको अच्छी तरीके से सिलाई देनी है। तो देखिए दोस्तों, ये हमारी कॉलर की सिलाई हो गई है और ये हमारे टोटल कुर्ते की सिलाई हो गई है। तो दोस्तों, ये सिलाई करने का तरीका आपको कैसा लगा ये हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और हमारी वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। और भी कोई सवाल हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.